दोस्तों अब आप हमें आन अकेडमी पर भी फालो कर सकते हैं जहाँ पर मैंने railway group D, SSC bank, other exam के लिए कई courses upload किये हैं जिसको देखर आप अपनी तैयरी कर सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आप प्ले स्टूर पर जाके आन अकेडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करना पड़ेगा और मुझे आप सर्च बाक्स में सर्च करके मुझे फालो कर पाएंगे जहाँ पर मैं आपको study material प्रोबाड कराऊंगो और railway group D, other exam के लिए औ और आप मुझे direct message भी कर पाएंगे तो इस वीडियो में हम लोग करने वाले math के कुछ questions जो कि आयद पूंचे गए हैं तो दोस्तों बने रही है हमारा साथ अगर आपने अभी तेक हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया चैनल को जल्दी से subscribe कर लिजीगा और पास में जो bell icon हो चलिए start करते हैं देखिए हमारा पाहला question बनता है a ratio b is equal to 2 ratio 3 okay b ratio c is equal to 4 ratio 7 तो हमें बताना a ratio b ratio c कमान क्या होगा तो सबसे पहले हम लिखते है a ratio b कितना है 2 ratio 3 b ratio c कितना है 4 ratio 7 अब देखिए यह c की जगह आगे खाली है तो इसको 3 को उठाके हम लोग आगे copy कर देंगे आप देखिए बोर के पीछी यह खाली स्तान है तो इसकी जगह हम लोग क्या करेंगे 4 copy कर देंगे यह उठाके 4 copy कर दिया आप क्या करेंगे लाइन खीचेंगे दो का multiply 4 में किया 8 हा जाएगा यह मैंने 4 लिग दिया यह 8 होगा ओके 3 का 4 में multiply करेंगे तो 12 पर 3 का 7 में multiply करेंगे तो 21 तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा 8 रेसियो 12 रेसियो 21 ओके यहां 4 होगा अगला question है 1331 का घनमूल ग्यात के जिए तो 1331 का घनमूल क्या होगा तो हम लोग करेंगे अंडर रूट 11 इंटू 11 इंटू 11 तीन का जोड़ा बनाएंगे तो बाहर निकाल लिए 11 तो आंसर हो जाएगा हमारा 11 का क्यूब कितना होता 1331 ओके अगला question हमारा time and work है तो कैसे करेंगे एकूसी काम को 25 दिन में करता है प्रून मिल कर फो कीशम करते है यह करेंगे देखिए a काम 25 दिन में करता है, b किसी काम 20 दिन में करता है, okay, अब क्या करेंगे हम लोग इनका टोटल बर्ध निकालेंगे, तो 25 और 20 काम लोग, lc निकालेंगे तो कितना आएगा, 100, त जो कि हमारा हो जाएगा, अब हम लोग A और B का एक दिन का काम निकालेंगे, तो 25 का डिबाइट 100 में करेंगे, तो 4 आ जाएगा, ओके, फिर 20 का डिबाइट 100 में करेंगे, तो 5 आ जाएगा, तो A का एक दिन का काम आ गया 4 और B का एक दिन का काम आ गया 5 तो A प्लस B का हम लोग एक दिन का काम निकाल लेंगे कैसे आएगा तो A प्लस B इसकल टू 4 प्लस 5 तो 9 यूनिट एक दिन में काम करते हैं दोनों मिलकर तो 5 दिनों में दोनों मिलकर कितना काम करेंगे 9 x 5 मतलब 45 unit तो remaining बचा हुआ काम कितना होगा टोटल बार से हम लोग 45 घटाएंगे 55 unit बचा हुआ है तो B अकेले उसी काम को कितने दिनों में करेगा तो जो बचा हुआ काम है उसमें हम लोग 5 के डिवाइट कर देंगे क्योंकि B का जो एक दिन का काम है 5 है इसलिए 5 के डिवाइट कर देंगे 55 बचे 5 आंसर हो जाएगा 11 दिनों में अगला question है कोई तिरुबूद जिसकी भुजा है 5, 12, 13 हों तो अर्ध परिमाप बताए तो अर्ध परिमाप का फार्मूला क्या होता है Yes is equal to A plus B plus C upon 2 A, B, C के मान हमें अर्ध पता है 5, 12, 13 तो 5 plus 12 plus 13 upon 2 तो 30 बचे 2 आंसर हो जाएगा 15 अगला question है 3 जो है 81 का कितना percent आए तो हम लोग क्या करेंगे 3 बचे 81 into 100 कर लेंगे तो 100 बचे 27% अब हम लोग missed fraction मिस्रित percentage में convert करेंगे 3 सही 19 बचे 21 हो जाएगा एक बार सारे question को repeat कर लेते हैं देखिए हमारा पहला question बनता है A ratio B is equal to 2 ratio 3 B ratio C is equal to 4 ratio 7 तो हमें बताना A ratio B ratio C कमान क्या होगा तो सबसे पहले हम लोग लिखते है A ratio B कितना है 2 ratio 3 B ratio C कितना है 4 ratio 7 अब देखिए यह C की जगह आगे खाली है तो इसको 3 को उठाके हम लोग आगे copy कर देगे आप देखिए बोर के पीछे यह खाली स्थान है तो इसकी जगह हम लोग क्या करेंगे 4 copy कर देंगे यह उठाके 4 copy कर दिया आप क्या करेंगे 2 का multiply 4 में किया 8 आठा जाएगा यह मैंने 4 लिग दिया यह 8 होगा 3 का 4 में multiply करेंगे तो 12 3 का 7 में multiply करेंगे तो 21 तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा 8 ratio 12 ratio 21 ओके यह 4 होगा अगला question है 1331 का घनमूल गयात किजिए 1331 का घनमूल क्या होगा तो हम लोग करेंगे under root 11 into 1 into 1 3 का जोडा बनाएंगे तो बहार निकल यह 11 तो answer हो जाएगा हमारा 11 11 का cube कितना होता 1331 अगला question हमारा time and work का है A किसी काम को 25 दिन में करता है B उसी काम को 20 दिन में करता है 5 दिन तक काम करते हैं फिर A काम अब क्या करेंगे हम लोग इनका टोटल बर्क निकालेंगे तो कितना आएगा 100 जो कि हमारा हो जाएगा टोटल बर्क अब हम लोग ए और बी का एक दिन का काम निकालेंगे तो चार आ जाएगा तो एक दिन का काम आ गया चार बी का एक दिन का काम आ गया पांच तो ए प्लस बी का हम लोग एक दिन का काम निकाल लेंगे कैसे आएगा तो ए प्लस बी इसकल टो चार प्लस पांच तो नो यूनिट एक दिन में काम करते हैं दोनों मिलकर तो पांस दिनों में दोनों मिलकर कि इतने दिनों में करेगा, तो जो बचा हुआ काम है, उसमें हम लोग 5 का डिवाइड कर देंगे, क्योंकि B का जो एक दिन का काम है, 5 है, इसलिए 5 का डिवाइड कर देंगे, तो 55 बटे 5, आंसर हो जाएगा 11 दिनों में, ओके, अगला कोश्चन है, कोई तिरुबूत जिसकी भुजा है, 5, 12, 13 हों, तो अर्ध परिमाप बताएगे, तो अर्ध परिमाप का फार्मूला क्या होता है, यस स्कल टू, A, B, C के मान हमें पता है, 5, 12, 13, तो 5, 12, 13, अपर टू, तो 30 बटे 2 आंसर हो जाएगा, 15, अगला कोश्चन है, तीन जो है, 81 का कितना परसेंट जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, 3 बटे 81 इंटू 100 कर लेंगे, तो 100 बटे 27 परसेंट, अब हम लोग मिस्ट फ्रेक्शन, मिस्रित परसेंटेस में कनबट करेंगे, तो 3 साही, तो 3 साही, 19 बटे 21 परसेंट हो जाएगा, तो दोस्तों, इस वीडियो में तुन है, अगर आपको वीडियो पसंद आप, वीडियो को लाइक को सेट जरू करें, और मा चलन को सब्सक्राइब करें,